हाय फ्रेंड्स, मैं आ गई हूँ आपकी होस्ट एंड दोस्त। दोस्तों, क्या आप लोग जानते हैं कि आप सबकी फेवरेट एक्ट्रेस यानी कि बात कर रहे हैं हम इशिता दत्ता की। हाँ दोस्तों, जिन्हें आपने Drishyam movie में देखा है, जो बनी थी अजय देवगन की बेटी। हाँ दोस्तों, अंजू सावरेकर। और दोस्तों, जिन्हें आपने देखा है एक घर बनाऊंगा और भी पता नहीं कौन-कौन से सीरियल में। हाँ दोस्तों, ये वही Ishita Dutta है जो आप सबकी फेवरेट और फेमस एक्ट्रेस तनुश्री दास गुप्ता की बहन है। हाँ दोस्तों, तो हम उन्हीं की बात कर रहे हैं। दोस्तों, क्या आप लोगों को पता है कि Ishita Dutta आ गई थी पोस्टमार्टम डिप्रेशन में? हाँ दोस्तों, अब आप लोग सोच रहे होंगे कि डिप्रेशन में क्यों आ गई थी इशिता। दोस्तों, ये Ishita Dutta वही हैं जिन्हें आपने Vatsal Seth की, जो Vatsal Seth की रियल लाइफ बीबी भी हैं। हाँ दोस्तों, तो अब आप लोग सोच रहे होंगे कि इशिता क्यों आ गई थी डिप्रेशन में, ऐसा क्या हो गया था इशिता के साथ। हाँ दोस्तों, तो इशिता आ गई थी डिप्रेशन में। इशिता की शादी होने के बाद जब उनका बेटा एक साल का हुआ, उसके बाद वो काम पर जाने लगी और दोस्तों वो काम पर जाने लगी तो वो अपने बेटे को टाइम नहीं दे पा रही थी और टाइम नहीं दे पा रही थी। इस चक्कर में उन्हें अपने बेटे की याद आने लगी, वो उसे मिस करने लगी और इस चक्कर में दोस्तों ज़्यादा सोचने की वजह से और उस उनको उसके साथ टाइम नहीं बिताने की वजह से उन्हें काफ़ी मलाल होने लगा, यानी कि उन्हें काफ़ी दुख होने लगा। इस चक्कर में दोस्तों Ishita Dutta आ गई थी पोस्टपार्टम डिप्रेशन में। हाँ दोस्तों, फिर उसके बाद Ishita Dutta ने ये बात खुद हमारी टीम से शेयर की है। फिर दोस्तों, क्योंकि उन्होंने आ, उन्होंने अपने बेटे की डिलीवरी के बाद एक साल बाद ही काम करना शुरू कर दिया। फिर दोस्तों वो डिप्रेशन में चली गई थी। फिर उसके बाद उन्होंने एक अच्छे डॉक्टर से कंसल्ट किया और डॉक्टर ने उन्हें उन्हें अच्छे से थे उन्हें अच्छे से योगा वगैरह करने को कहा और अच्छी मेडिसिन दी। फिर उसके बाद उन्होंने डिप्रेशन से अपने आप को रिकवर किया। हाँ दोस्तों, तो ये थी Ishita Dutta के डिप्रेशन में जाने की वजह और उनकी डिप्रेशन से रिकवरी का सफ़र। हाँ दोस्तों, तो ऐसी ही खबरें जानने के लिए आप लोग हमारे चैनल को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, सब्सक्राइब कर सकते हैं और कमेंट भी कर सकते हैं, ताकि हम लोग आते रहें और आपको ये खबरें सुनाते रहें। तब तक के लिए दोस्तों, टिल then signing off.